मैं एस के तिवारी, Maa Gayatri Agro Farming से आज जो हमारे पुष्पेंद्र जी फार्मर हैं, जिन्होंने बाँस के पौधे लगा रखे हैं, उनका आज विजिट करने आए हैं। हमारे साथ सीकर से उम्मेद सिंह जी हैं और हमारे किसान यहाँ के श्री रामनारायण जी घातल साहब हैं। तो ये जो पौधे आप देख रहे हो, ये लगभग डेढ़ साल के लगाए हुए हो गए हैं, जिनकी लगभग ऊंचाई हाईएस्ट 10-12 फीट तक है। उम्मीद जी देखिएगा, जो वो पौधा गया है वो हमारी समझ में 10 11 12 फुट है जी, होगा कि नहीं होगा? और हाँ जी हाँ, और छोटे भी पौधे हैं, तो इस हिसाब से देखिएगा, क्योंकि देखभाल नहीं की है ज़्यादा, इसमें पानी भी नहीं डाला है, लेकिन फिर भी ये मतलब अपना ग्रोथ चल रही है।
वो आराम से।
तो देखिएगा, ये डेढ़ साल के पौधे हैं अपने Rajasthan में, Jaipur ज़िले के ये जोरपुरा मोड़ पड़ता है, वहीं पर ये अपनी कौन सी ढाणी बोली जाती है सर? हिंगोनिया डा है, भगवान वाली ढाणी में ये ला रखे हैं। तो इस प्रकार से इनकी ये ग्रोथ है, जो कि अपने Rajasthan में आसानी से अब चल रही है। बहुत लापरवाही के साथ में ये पौधे लग रहे हैं। लगभग इन्होंने 2400 पौधे का रोपण किया है, जो कि आपके सामने है। ये इसकी आज की लेटेस्ट ग्रोथ है, जो कि आज तारीख हो गई है तेरह तारीख है, फरवरी का महीना है, 2022 का साल है। तो इस समय में आप ये ग्रोथ अपने Rajasthan के Jaipur ज़िले की है, और ये टुल्डा और बालकुआ दो वैरायटी का इस, इनका रोपण है, जो कि ये हमारी नज़र में ठीक है। लापरवाह होते हुए भी ये अपनी ग्रोथ स्वयं कर रहे हैं। क्लम्प बन चुका है, अब आगे ऐसे ही इनकी ग्रोथ बढ़ती जाएगी, आगे ये बढ़ते जाएँगे। जय हिंद, जय भारत।
चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह पंद्रह सोलह है करीब।
पंद्रह सोलह है, ठीक है ना।
हम्म हम्म।
अब बताइएगा, देखो वही है कि जहाँ पर अच्छा पानी खाद मिला तो पौधा पंद्रह सोलह फुट भी हुआ है, ठीक, काफी चला गया ना।
हाँ ये तो काफी चला गया फिर। हम्म हम्म।
अब ऐसे अपन बाउंड्री पे लगाएँगे। अब देखो नीचे वाला जो फुटान देख रहे हैं ना, वो वाला देख रहे हैं ना, वो हाथ लगाओ, वो हाँ देख रहे हैं, ये इससे मोटा निकल रहा है, देख रहे हैं ना, पहले छोटे निकले, जैसे जैसे ये बढ़ते जाएँगे फुटान भी वैसे ही बढ़ते जाते हैं।
हम्म हम्म। हम्म होते रहे।
ये स्थिति है, मतलब ये प्रैक्टिकल चीज है आप जो देख रहे हो।
अब जैसे ये इसमें मोटा आ रहा है हाँ।
मोटा आ रहा है ना, अब जो भी नीचे निकलेगा बस यही सिस्टम इसका जारी रहता है।
और ये इसका जैसे पहले
तो अब जैसे अपन चार चार फुट पे लगा रहे हैं, अब मान लो कि ये पौधा आया, सब सपोज करो, तो ये से जुड़ जाएगा कि नहीं जुड़ जाएगा?
हम्म हम्म। हम्म हम्म।
ये जुड़ जाएगा कि नहीं जुड़ जाएगा?
अभी तक ग्रोथ मिलती तो ये जुड़ ही जाता है
जुड़ जाता कि नहीं जुड़ता? हो गई बाउंड्री कि नहीं हो गई?
हम्म।
तो ऐसे अपन देखो बाउंड्री में ये इस प्रकार से अपन लगा सकते हैं और ये इस टाइप में अपना चल सकता है।
ये तो पानी की वजह से नहीं तो इतने दिन तक जुड़ जाता ये।
जुड़ जाते, बिल्कुल सही है। यदि अपन
फिर भी फिर भी एक लगाया होगा तो तीन तीन तक निकल ही गए।
ये निकली गई, ठीक है ना।